Hello everyone, welcome to Study Vibes Education. Study Vibes Education पर आप सभी का स्वागत है। और world Geography By Mapping की हम आज हम सेकंड क्लास लेने जा रहे हैं और सेकंड क्लास के अंदर हम आपको ये बताएंगे कि AUSTRALIA महाद्वीप सबसे छोटा महाद्वीप है, पर फिर भी अपनी डोमिनेंस रखता है और वर्ल्ड के अंदर सबसे ज़्यादा यहाँ पर देखा जाए तो अपनी एक छाप छोड़ता है। तो इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। ये मेरा ब्रीफ इंट्रो है, my self Ashutosh Taylor, और Study Vibe Education online platform है जहाँ पर आप हमसे जुड़ सकते हैं और अपने नॉलेज को बिल्ड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप अदर सोशल मीडिया हैंडल्स पर जुड़ने के लिए लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ पर अवेयर कर सकते हैं, हमसे कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए आप टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं और यूट्यूब को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you. चलिए आगे चलते हैं। ये है वर्ल्ड का मैप। वर्ल्ड के मैप में हमारा प्यारा भारत, प्यारा भारत के जस्ट नीचे की साइड में दक्षिण के एरिया में अगर हम देखेंगे, नीचे में उत्तर ऊपर की तरफ हो गया, दक्षिण नीचे की तरफ हो गया। दक्षिण के एरिया में देखेंगे तो हमें एक छोटा सा द्वीप दिखता है जहां पर जिसे AUSTRALIA कहा गया है। ये एरो के निशान के साथ मैंने आपको यहाँ पर रिप्रेजेंट किया है। ये है AUSTRALIA का मैप। ज्योग्राफिकली अगर देखा जाए तो ये चारों ओर से पानी से घिरा हुआ क्षेत्र है, प्रायद्वीप हो गया, <coughs> ठीक है। तो ये एक टापू है, सॉरी प्रायद्वीप नहीं, ये एक द्वीप है, ठीक है ना। प्रायद्वीप भारत है क्योंकि वो तीनों ओर से पानी से घिरा हुआ है। एक ओर से क्या है, लैंडलॉक है, मतलब एक ओर से स्थल भाग है और तीन ओर से पानी से घिरा हुआ है। तो यहाँ पर AUSTRALIA जो है वो एक द्वीप के रूप में है क्योंकि यहाँ पर AUSTRALIA चारों ओर से पानी से घिरा हुआ है और बीच में स्थल भूमि है। अगर देखा जाए, अगर हमने वर्ल्ड ज्योग्राफी में मैपिंग जब हमने स्टार्ट किया था तो हमने देखा था कि किस तरह से अलग-अलग एरिया में अलग-अलग यहाँ पर, अ, पेंजिया था, पेंजिया से गोंडवाना लैंड और अंगारा लैंड बने थे और गोंडवाना लैंड अंगारा लैंड के बाद में सब डिवीजन होने के बाद में, डिवीजन के बाद में अलग-अलग यहाँ पर कंट्रीज बने, ठीक है ना। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो AUSTRALIA महाद्वीप जो है वो एशिया, एशिया महाद्वीप के जस्ट नीचे की तरफ आता है। तो इसके अंदर देखे जाए तो ये एक, ये जो है एक प्रायद्वीप महा, महाद्वीप है, तो द्वि महाद्वीप है, द्वि महाद्वीप है। और इसके अंदर अगर हम देखा जाए तो ये महाद्वीप क्या है, वर्ल्ड के अंदर देखा जाए तो वर्ल्ड के अंदर ये महाद्वीप जो है ये क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा स्थान रखता है, ये चीज पूछने लायक है, बचकाना सवाल है पर पू-, पूछा नहीं जाता, पर हम इसका अपनी नॉलेज के लिए बहुत ज़रूरी है। तो अगर हम देखें तो यह जो महाद्वीप है ये सातवां है। क्षेत्रफल की दृष्टि के आधार पर देखा जाए तो सात महाद्वीप हैं, तो सातवां महाद्वीप यहाँ पर AUSTRALIA महाद्वीप आता है, तो सेवेंथ आता है यहाँ पर, ठीक है। अगर जनसंख्या की दृष्टि से अगर हम देखें तो कौन सा है, तो यहाँ पर थोड़ा सा चेंज आ जाता है, ठीक है। यहाँ पर जनसंख्या की दृष्टि से छठा हो जाएगा, ठीक है ना। सातवां पहले था, अब छठा हो गया, सिक्स्थ हो गया, ठीक है। सेवेंथ और सिक्स्थ दोनों चीजें याद रखनी है। AUSTRALIA में, AUSTRALIA को एक अदर नाम से भी जाना जाता है। AUSTRALIA को ऑस्ट्रेलियस, ले, सिया, ऑस्ट्रेलेशिया भी कहा जाता है। AUSTRALIA को क्या कहा जाता है, ऑस्ट्रे, ऑस्ट्रेलेशिया, लेसिया, ऑस्ट्रेलेशिया, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और इसके अंदर एक ओसिया, ओशियाना, ओशियाना नाम से कुछ कंट्रीज हैं, मतलब यहाँ पर जुड़े आसपास के क्षेत्र हैं, उसको जोड़कर एक ग्रुप बनाया गया, तो उसे ओशियाना कहा जाता है। तो उसके अंदर कौन कौन सी कंट्रीज आती है पूछा जा सकता है। तो AUSTRALIA आएगा, ओशियाना में AUSTRALIA, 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 New Zealand, New Zealand आएगा। और उसके बाद में कौन आएगा, न्यूजीलैंड के बाद में पॉलिनेशिया, नेशिया, पॉलिनेशिया, मेलोनेशिया, मेलोनेशिया, और उसके साथ में आ जाएगा माइक्रोनेशिया। ये सारे मिलकर क्या बनाते हैं, ओसिनिया, ओसिनिया ग्रुप बनाते हैं, ठीक है ना। ओसिनिया क्या है अगर पूछा जाए तो इन चारों पांचों कंट्रीज का नाम आपको ध्यान रहना चाहिए, AUSTRALIA, New Zealand, Polynesia, Melanesia और माइक्रोनेशिया, ये सब मिलकर AUSTRALIA बनाते हैं, ठीक है। सॉरी ओसियाना, ओसियाना बनाते हैं। AUSTRALIA जो है वो प्यासी भूमि है। ऑस्ट्रेल-, AUSTRALIA देश जो है उसको क्या कहा जाता है, प्यासी भूमि भी कहा जाता है। तो ये नाम आपको ध्यान रखना है, प्यासी भूमि। प्यासी भूमि किसे कहा जाता है, तो AUSTRALIA, AUSTRALIA को का, क्या कहा जाता है, प्यासी भूमि का देश। प्यासी भूमि का देश अगर आपको कहा जाए तो आपको ध्यान रखना है कि AUSTRALIA को कहा जाता है। अब हम आते हैं भौगोलिक स्थिति पर। भौगोलिक स्थिति कैसी है अगर हम देखें तो यहाँ पर AUSTRALIA जो है वो, अ, महासागरों से घिरा हुआ है। तो पूरब की ओर जाएंगे तो क्या आएगा, हिंद महासागर, हिंद महासागर, ठीक है ना। और पश्चिम की ओर अगर हम जाते हैं तो क्या आता है, प्रशांत महासागर। और अगर आप करंट अफेयर्स से रिलेटेड न्यूज़ सुनते हैं तो आपको पता है कि प्रशांत महासागर के ऊपर की तरफ जाने पर चाइना आता है और जापान आता है। तो ये यहाँ पर चाइना इस पर बहुत अग्रेशन दिखाता है, ठीक है ना। ये बात भी काफ़ी चर्चा में थी। अब अपन को दो तीन चीज़ें यहाँ पर देखनी है। यहाँ एक द्वीप और आता है, ठीक है ना, यहाँ द्वीप आता है, द्वीप यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है, कोई इश्यू नहीं है। अपन नेक्स्ट इसमें जो अगला मैप आएगा उसके अंदर हम इसको डिस्कस कर लेंगे। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आ, कुछ जल संधियाँ होती हैं, उनके बारे में डिस्कस करते हैं। यहाँ जो एक जल संधि आएगी AUSTRALIA को, और ये जो द्वीप है इसे पापुआ गिनी कहा जाता है, Papua New Guinea. Papua New Guinea यहाँ पर एक देश है और नीचे की साइड में एक और देश दिख रहा है। अगर आप उसको भी ध्यान से देखें तो आपको यहाँ पर दिख रहा है कि एक छोटा सा द्वीप है जिसे तस्मानिया कहा जाता है, तस्मानिया।
तस्मानिया, तस्मानिया द्वीप है और पापुआ गिनी है। तस्मानिया द्वीप और AUSTRALIA को जोड़ने के लिए भी एक जल संधि काम में ली जाती है। जल संधि होती क्या है, अब आपको ये भी सोचना होगा। जल संधि, स्थल संधि, जल संधि। जल संधि वो होती है जो दो स्थल भाग को आपस में जोड़ती है, जल मार्ग के माध्यम से जोड़ती है, वो जल संधि कहलाएगी। और दो स्थल मार्ग को अगर जल मार्ग के माध्यम से जोड़ा जाता है तो वो एक स्थल संधि कहलाएगी। तो यहाँ पर आपको देखना है, जल मार्ग है दो, जल मार्ग के बीच में जो रास्ता है वो इस जल मार्ग है, दोनों स्थल के बीच में जो है तो उसे जल संधि कहा जाता है। तो यहाँ पर आपको ये जो है, ये जो है, ये वॉस जल संधि है। दो जल संधियां हैं, दोनों के नाम ध्यान रखने हैं, किस किस में है मैं आगे डिटेल्स इसमें स्टडी करेंगे तो उसमें मैं और बता दूंगा। ये वॉस जल संधि है। अगर ऊपर वाले को देखा जाए तो ये है कॉपरेंटिया की खाड़ी, कॉपरेंटिया की खाड़ी, और यहाँ पर सॉरी कॉपरेंटिया की खाड़ी मैं अब बताऊंगा। ये जो, अ, जल संधि है टॉस जल संधि, टॉर्स, टॉर्स जल संधि। और अब यहाँ पर दो खाड़ियां भी हैं, मतलब दो एरिया में इस तरह से, अ, अ, खाड़ियां बनी हुई है, तो उन दोनों के बारे में भी डिस्कस करते हैं। ये एरिया जो है यहाँ से देखिएगा, ब्लैक ब्लैक जिससे मैं अभी मार्क कर रहा हूँ, ये यहाँ पर भी जल भरा हुआ है, ठीक है ना। ये खाड़ी है, खाड़ी क्या हो गई, एक तरफ से चारों ओर, अ, तीनों ओर से पानी और बीच में रह गया। तो ये खाड़ी जो है ये कॉर्पेटिया की, कॉर्पेंट्रिया की खाड़ी कहलाती है। और अगर इस जगह को अगर हम ढंग, ढंग से देखें तो ये भी एक इस तरह का एरिया बन जाता है, ठीक है ना। दो यहाँ पर खाड़ियां हैं, दो जलसंधियां हैं। अभी वापस रिवीजन करेंगे तब मैं आपको इसको वापस बता दूंगा। ये जो है ये भी एक खाड़ी है जिसे great Australian bight, great Australian bight कहा जाता है। तो ये दो चीजें हो गई, हमने दो जल संधियां पढ़ ली, दो महाद्वीप देख ली, दो यहाँ पर खाड़ियां देख ली। ये मेन मेन जो चीजें हैं जो आपको याद रखने योग्य होती है वो मैंने यहाँ पर बताई। दो द्वीप हैं, तस्मानिया और पापो, Papua New Guinea, Papua New Guinea. अब यहाँ पर सब दो दो चीजें हैं, तो इसलिए ये बहुत आसान है पढ़ाने, पढ़ने के मामले में, इसीलिए मैंने इसको लिया था, ठीक है ना। अब यहाँ पर टॉर्च जल संधि, टॉर्च जल संधि जो है वो AUSTRALIA और पापुआ गिनी के मध्य स्थित है, ठीक है ना। तो AUSTRALIA और शॉर्ट में लिख देता हूँ AUSTRALIA and Papua New Guinea, New Guinea, Papua New Guinea के मध्य, ठीक है। पहला आ गया हमने अब देख लिया। वॉस जल संधि जो है तस्मानिया और AUSTRALIA के मध्य, AUSTRALIA और एंड तस्मानिया, AUSTRALIA और तस्मानिया के मध्य हो गई। अब अगर यहाँ पर देखें तो दो हमारे पास में महाद्वीप थे। महाद्वीप कौन कौन से थे? तो महाद्वीप में पूर्व की ओर जो महाद्वीप था वो हिंद महासागर था, हिंद महासागर और हिंद महासागर, और पश्चिम की ओर जो था वो प्रशांत महासागर। ये खास खास चीजें थी जो मैंने वापस आपको यहाँ पर रिकॉल करा दी। एक बार और रिकॉल कर लेंगे जब आगे चलेंगे, उससे पहले यहाँ पर थी। और इसके अंदर अगर देखा जाए तो हमने ये मेन मेन चीजें जो थी वो हमने यहाँ पर डिस्कस कर ली कि भौतिक फिजिकली यहाँ पर किस तरह का मैप यहाँ पर स्थित है AUSTRALIA का। अगर अब हम देखें मैप के एरिया के लोकेशन वाइज कुछ लोकेशंस बताता हूँ जिसके अंदर आपको याद रखने वाले नाम है, और एक दो चीज़ें जो होगी वो आपको, अ, कंफर्मली आपको ये सोच के चलना है कि भाई ये चीज़ें मुझे याद होनी चाहिए। सबसे पहले हम इसका डिवाइस, अ, चलिए डिवीजन बाद में देखेंगे किस तरह से इसको भौगोलिक डिवीजन किया हुआ है। उससे पहले अपन देखते हैं कौन-कौन सी एरिया है। सबसे पहले देखिएगा डार्विन, डार्विन एरिया जो है ये ज़्यादा फेमस है, ये एक तरह से राजधानी भी है। मैं आगे बताऊंगा इसके अंदर अलग-अलग क्षेत्रों को अलग-अलग प्रांतों को बांटा गया और प्रांतों की उनकी भी राजधानी है, एक मेन कैपिटल भी होगी और अलग-अलग प्रांत की अलग-अलग राजधानी भी होगी। तो यहाँ पर डार्विन हमें ध्यान रखना है। फिर यहाँ पर आता है, अ, क्वींसलैंड, ये जो एरिया है क्वींसलैंड, ये देखिए क्वींसलैंड, क्वींसलैंड है, क्वींसलैंड है और क्वींसलैंड के अंदर हमारे पास में एक है, अ, बॉर्सोबे, बॉर्सोवे, बॉर्सोवे भी बोल सकते हैं, बॉर्सोवे भी बोल, बॉर्सोवे, बॉर्सोवे, ये एरिया ध्यान रखना है, बॉर्सोवे नाम ध्यान रखना है। और फिर हम यहाँ पर देखें तो बॉर्सोवे के बाद ब्रिस्बेन, ब्रिस्बेन नाम, हाँ, सॉरी ब्रिस्बेन ये है, ब्रिस्बेन है। ब्रिस्बेन के बाद में हमें देखना है, अ, सिडनी, सिडनी। अमूमन जो क्रिकेट देखते हैं ना उनको पता है कि जहाँ जहाँ बड़े बड़े शहर हैं वहाँ पर क्रिकेट ग्राउंड है, और क्रिकेट ग्राउंड की वजह से वो नाम जो होते हैं वो हमें अमूमन जो क्रिकेट ज़्यादा देखता है या थोड़ा बहुत भी नॉलेज रखता है, खेल की खबरें पढ़ते हैं, तो वहाँ पर आपको पता चल जाएगा। जैसे ये देखिएगा पर्थ, यहाँ पर भी एक क्रिकेट का ग्राउंड है, तो इस नाम को भी आपको ध्यान रखना है। और अगर देखें तो एडिलेड, एडिलेड, एडिलेड है, मेलबर्न है, मेलबर्न और कैनबरा, ये जो है ये आपके पूरे AUSTRALIA की राजधानी, जबकि अधिकतर लोग सिडनी को राजधानी समझ लेते हैं, पर सिडनी राजधानी नहीं है। कैनबरा है जो हॉल AUSTRALIA की राजधानी है, हॉल AUSTRALIA कैपिटल, कैपिटल, ठीक है, हॉल AUSTRALIA का कैपिटल अगर कहा जाए तो कैनबरा। ये यहाँ पर हमने देखा, ये हमने कुछ ऐसे एरियाज थे जिनके बारे में डिस्कस किया। अब एक कैनबरा जो था वो मैंने बता दिया आपको, और ठीक है सिडनी हो ही गया। हम्म, अब इसमें देखिएगा एरिया वाइज नाम भी लिखे हुए हैं। देखिए सबसे पहले कलर चेंज करता हूँ ताकि आपको यहाँ पर थोड़ा सा समझने में आसानी रहे कि हमने क्या चीज़ यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। रेड बेस्ट है वैसे तो। देखिए वेस्ट AUSTRALIA सबसे पहला प्रांत। ये जो लाइन है ना, मैं इसी के अंदर समझा रहा हूँ, आगे अपन इसको और अच्छी तरीके से कर लेंगे। ये देखिए, ये इसका डिवीज़न किया हुआ है। वैसे तो अगर आप इसको ढंग से देखें तो आपको पता लग जाएगा कि इसका डिवीज़न ऑलरेडी यहाँ पर कर रखा है इन्होंने, इसके अंदर भी, ठीक है ना। यहाँ पर ये जो एरिया है, ये छोटा सा एरिया इस साइड में, ये इसका डिवीज़न हो रखा है, ठीक है। सबसे पहले वेस्ट AUSTRALIA, वेस्ट की साइड में आता है, और उसके बाद में देखेंगे नॉर्थ टेरिटरी, यहाँ पर देखें तो उत्तरी प्रांत जिसे कहा गया है, नॉर्थ टेरिटरी आ गया, क्वींसलैंड आ गया, क्वींसलैंड आ गया, उसके बाद में west South Wales, west South Wales आ गया, जिसे हाँ west new, New South Wales आ गया, सॉरी वेस्ट नहीं, न्यू साउथ वेल्स आ गया। इसके जस्ट नीचे की तरफ देखेंगे तो हमें दिखेगा विक्टोरिया प्रांत, विक्टोरिया, ठीक है ना, विक्टोरिया। ये इसने अलग-अलग इसमें डिवीज़न कर लिए। अगर इसमें और चीज़ देखें तो हम, ठीक है, और देखते हैं पर्थ, पर्थ हमने बता ही दिया। पर्थ कहाँ पर स्थित है, तो पश्चिम AUSTRALIA के अंदर स्थित है, ठीक है ना, पश्चिमी AUSTRALIA के अंदर, अ, अ, यहाँ पर, अ, पर्थ स्थित है। पर कुछ एरियाज के नाम आपको ध्यान रखने पड़ेंगे क्योंकि ये बहुत ही लोकप्रिय हैं, तो इनको नाम याद रखना ही पड़ेगा। उत्तरी प्रांत की राजधानी अगर देखी जाए तो डार्विन, उत्तरी प्रांत जिसे आपने नॉर्थ टेरिटरी कहा था। साउथ वेल्स, साउथ वेल्स जो है न्यू साउथ वेल्स है, न्यू साउथ वेल्स आपका एरिया रह गया और ये एरिया है न्यू साउथ वेल्स। बेसबर्न, बेसबर्न जो है, बे, ब्लिस्बर्न जो है, ब्लिस्बर्न जो है वो आपका यहाँ पर एरिया रह जाता है क्वींसलैंड में, क्वींसलैंड, क्वींसलैंड के अंदर आ जाता है, ठीक है ना। सिडनी है, सिडनी आपको पता ही है, सिडनी आता है न्यू साउथ वेल्स में, न्यू साउथ वेल्स, ठीक है। इस तरह से नाम, आपको नाम ही ध्यान रखना है, इसमें ज़्यादातर नाम ही हैं जो आपको याद रह सकते हैं और कोई इशू भी नहीं रहता है, इन, इन नाम्स में कोई इशू भी नहीं रहता है, कोई दिक्कत नहीं आती है ज़्यादातर। और क्वींसलैंड के अंदर क्वींसलैंड आता है, ये तो पता ही है आपको, क्वींसलैंड का बताने की ज़रूरत नहीं है। और विक्टोरिया प्रांत आपको बता ही दिया था। कैनबरा जो है वो कैपिटल है, कैनबरा कैपिटल जो आती है वो किसके अंदर आती है, न्यू साउथ वेल्स में, New South Wales, Wales, New South Wales के अंदर आती है। अ, और मेलबर्न, मेलबर्न जो है वो आपका छोटा सा एरिया जो हमने वहाँ पर आपको दिखाया था, विक्टोरिया प्रांत, विक्टोरिया होगा वो, अ, अ, विक्टोरिया प्रांत के अंदर आता है, विक्टोरिया, विक्टोरिया प्रांत, ठीक है ना। विक्टोरिया प्रांत के अंदर जो है आपका मेलबर्न आता है। एडिलेड, एडिलेड जो आ जाता है वो दक्षिणी AUSTRALIA के अंदर आ जाता है, दक्षिणी AUSTRALIA, ठीक है ना, AUSTRALIA, दक्षिणी AUSTRALIA के अंदर आ जाता है। उसके बाद में अगर हम देखें तो, अ, तस्मानिया जो नीचे की साइड में रहता है, और तस्मानिया के अंदर हो-, हवर्ड, हबर्ट जो है वो इसकी कैपिटल आ जाएगी, ठीक है ना, ये तस्मानिया के अंदर आता है।
यहाँ तक I hope आपको समझ में आया होगा। लास्ट इसका करते हैं, फिर उसके बाद में हम डिवीजन पे आ जाएंगे। एक बार वापस अगर ज्योग्राफिकली अपन याद रखने की कोशिश से अगर रहते हैं तो भी हम इसे करें तो भी आपको यहाँ पर मैं आपको फिल करके बताता हूँ। आप खुद भी मेरे साथ साथ में अगर आपके पास मैप हो तो आप उसको कोशिश करें कि अपन एक बार खुद भरने की कोशिश करें ताकि हमें ये चीज़ें आसानी से याद हो। सबसे पहले देखिए, आप खुद भरिए पाँच मिनट के लिए, फिर मैं पढ़ता हूँ। हम्म, सबसे पहले है जो है वो आपका पश्चिमी AUSTRALIA. पश्चिमी AUSTRALIA किधर आ गया? इस साइड में आ गया, ठीक है। उसके बाद में आपने खुद ने कोशिश की होगी, ये उत्तरी प्रांत आ गया, उत्तरी प्रांत नॉर्थ टेरिटरी। यहाँ पर जो आता है वो क्वींसलैंड आता है, याद रख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। न्यू साउथ वेल्स आता है, और उसके बाद में आपके पास में आ जाएगा छोटा सा विक्टोरिया, विक्टोरिया आ गया। ये आपका तस्मानिया आ गया, तस्मानिया। ये जो आता है आपका आ जाएगा दक्षिणी AUSTRALIA, ठीक है। यहाँ तक I hope आपको प्रॉब्लम नहीं आई होगी। और एक बार फिर देख लेते हैं इसको याद की दृष्टि से, अगर आपको West Australia, Northern Territory, Queensland, South, New South Wales और विक्टोरिया और साउथ AUSTRALIA, ये सारा हमने यहाँ पर आपको डिस्कशन किया। अब हम एक बार वापस रिवाइज करते हैं क्या-क्या चीज़ें हमने पढ़ ली, क्या-क्या हमें याद रखना है। AUSTRALIA महाद्वीप है, AUSTRALIA महाद्वीप आपको दिख ही रहा है। AUSTRALIA महाद्वीप के बाद में सबसे पहले पढ़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से सातवां आकार की, क्षेत्रफल की दृष्टि से, अगर आकार की दृष्टि से देखा जाए, क्षेत्रफल के आकार की दृष्टि से देखा जाए तो हमारे पास में सातवां स्थान है विश्व के अंदर, जनसंख्या की दृष्टि से छठा स्थान है। और ऑस्ट्रेलेशिया, ऑस्ट्रेलेशिया के नाम से भी ये जाना जाता था। ओसिनिया जो है AUSTRALIA, New Zealand, Polynesia, Melanesia और माइक्रोनेशिया से मिलकर बना हुआ है। इसे प्यासी भूमि का देश भी कहा जाता है। AUSTRALIA का अगर फिजिकली मैप देखें तो दो यहाँ पर हमारे पास में द्वीप हैं, पापुआ न्यू गिनी और नीचे देखा जाए तो तस्मानिया। उत्तर की तरफ पापुआ न्यू गिनी और नीचे दक्षिण की तरफ तस्मानिया, और दोनों दो प्रशांत महासागर और हिंद महासागर, दो महासागर हैं पूरब और पश्चिम की, और, और दो यहाँ पर खाड़ियाँ हैं जिसे कॉर्पेटस की खाड़ी कहा जा सकता है एक तो, और एक कहा गया है ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट, ठीक है। ये दो खाड़ियां हैं और दो जलसंधियां हैं। वॉक ऊपर है तो टॉर्स, टॉर्स जलसंधि और नीचे देखा जाए तो वॉस जलसंधि। यहाँ तक आपने सारी चीजें क्लियर है। टॉस जलसंधि AUSTRALIA और पापुआ गिनी के मध्य है, वॉस जलसंधि AUSTRALIA और तस्मानिया के मध्य है, और पूरब के अंदर यहाँ पर देखा जाए और पश्चिम के अंदर देखा जाए तो दोनों महाद्वीप के बारे में डिस्कस कर लिया। ये हमने यहाँ पर आपको इसके बाद में फिजिकली कुछ शहरों के नाम बताए थे, जैसे पर्थ हुआ, डार्विन हुआ, डेर, डार्विन हुआ, और उसके बाद में न्यू साउथ वेल, ब्लेस्टन, क्वींसलैंड, विक्टोरिया प्रांत। विक्टोरिया के अंदर हमने आपको कैनबरा बताया, न्यू साउथ वेल्स बताया, तस्मानिया, हॉबर्ट, मेलबर्न, एडिलेड, ये सारे नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं।
जो हमने आपको बताए थे, ये नाम आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कैनबरा जो है वो इसकी होल कैपिटल है, न्यू साउथ वेल्स के अंदर आती है। अगर फिजिकली यहाँ पर अगर हम देखा जाए तो डिवाइड क्या किया गया है, ज्योग्राफिकली यहाँ पर डिवाइड इस तरह से किया गया है, ठीक है। पश्चिमी AUSTRALIA, उत्तरी प्रांत, Queensland, New South Wales, Victoria, Tasmania और एक पापुआ गिनी जो हमने आपको यहाँ पर, यहाँ पापुआ गिनी आ जाएगा, पापुआ न्यू गिनी, ये यहाँ पर आपको सारी चीजें हमने बता दी। अब हम आगे की तरफ चलते हैं कि भौतिकी विभाजन किस तरह से किया जाए। अगर हम इसको पढ़ने के लिए आ रहे हैं तो भौतिक विभाजन कौन-कौन से होंगे उसके ऊपर बताएंगे। पूर्वी पर्वतीय क्षेत्र, पर्वत हैं तो पर्वत से आएगा, पश्चिमी पठारी क्षेत्र, पठार हैं तो पश्चिमी पठारी क्षेत्र, और मध्य में आ जाएगा तो यहाँ पर मध्य का भाग रह जाएगा। इस तरह से देखा जाए तो ये रह गया, ये रह गया और ये मध्य का आ गया, ठीक है। पूरब पठारी क्षेत्र, पूरब पठारी क्षेत्र और पश्चिमी पठारी, पूर्वी में पठारी क्षेत्र, पूर्वी पठारी क्षेत्र तो इस साइड में आ जाएगा, पूरब में आ जाएगा पूर्वी पठारी क्षेत्र और ये पश्चिमी पठारी क्षेत्र आ जाएगा, ठीक है। कहीं बोलने में मिस्टेक हो गई है तो I am really sorry. यहाँ तक I hope आपको समझ में आ गया है। अब हम पूर्वी पठारी क्षेत्र जिसे पहले टॉपिक से स्टार्ट करते हैं, कोशिश करता हूँ फास्ट फास्ट अपने इसको कर लें ताकि आपको दो तीन बार इस वीडियो को देखेंगे तो जल्दी से जल्दी आपको हो जाएगी। हालांकि मैं स्पीड थोड़ी सी तेज़ ही रखूँगा, ठीक है ना। जो जो मेन चीज़ें रहेगी वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। उसके बाद में यहाँ तक देखा जाए तो ये कहाँ तक का एरिया है, ये यहाँ तक का एरिया है, ठीक है। तो इसमें एक सबसे पहले अगर हम देखें तो ग्रेट डिवाइडिंग डिवाइजिंग रेंज आती है, मतलब एक पर्वत श्रृंखला है। सबसे पहले उस पर्वत श्रृंखला के बारे में, उससे निकलने वाली नदियों के बारे में डिस्कस कर लेंगे और यहाँ से हम उसके बारे में और कुछ डिस्कस कर लेंगे। ये है, ये जो आपकी होगी ये है यहाँ पर पूर्वी पठारी क्षेत्र, इधर आ जाएगा पश्चिमी पठारी क्षेत्र, ठीक है ना। यहाँ पर जो है ये है आपकी great great dividing dividing range, great dividing range नाम से पर्वत श्रृंखला है। उसके अंदर एक ब्लू ब्लू माउंटेन है यहाँ पर, यहाँ पर ही ब्लू माउंटेन जो है वो AUSTRALIA के आल्प्स पर्वत श्रेणी कही जाती है। ब्लू माउंटेन आल्प्स, ऑस्ट्रेलियाई, ऑस्ट्रेलियाई आल्प्स, आल्प्स पर्वत श्रृंखला, ठीक है, आल्प्स पर्वत श्रेणी ये आपका यहाँ पर मेन है। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो एक यहाँ पर सबसे ऊंची चोटी भी है, उस चोटी के बारे में भी अगर हम डिस्कस करें तो यहाँ पर एक सबसे ऊंची चोटी है, उस चोटी का नाम जो है वो आपका यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, माउंट, ठीक है ना, कॉर्स्यूको। ये जो है माउंटेन कॉर्स्यूको इसकी सबसे ऊंची चोटी है। यहाँ पर हमने देखा। अब यहाँ से देखिएगा, यहाँ से एक नदी निकलती है, इस चोटी से एक नदी निकलती है, उस नदी का नाम जो है वो आपका यहाँ पर है डॉर्लिन, डॉर्लिन नदी जो है वो यहाँ से इसकी चोटी से निकलती है, माउंट कॉर्प कॉर्स यूरोक, ठीक है ना, कॉर्स यूरोक जो है, यूरोक जो है इस पर्वत श्रृंखला से निकलती है डार्विन जलसंधि, डार्विन नदी। और यहाँ से इसके पास से ही जो है हमारा ऑस्ट्रेलियाई, ये जो है ऑस्ट्रेलियाई ऑर्पस, और ऑस्ट्रेलियाई ऑर्पस, यहाँ पर तीन चीज़ें हो गई। तो ऑस्ट्रेलियाई ऑर्पस जो है वहाँ से एक जल संधि, जल नदी निकलती है जिसका नाम है मुर्रे, मुर्रे नदी, मुर्रे नदी निकलती है ऑस्ट्रेलियाई ऑर्पस पर्वत श्रृंखला से, ठीक है ना। ये दोनों आगे जाकर मिल जाती हैं और ये दोनों मिलकर आगे से यहाँ पर ये जो दलदली क्षेत्र बना हुआ ना, यहाँ से बाहर निकलती है, ठीक है ना। कहाँ गिरती है तो हमारे नीचे की ओर निकलती है, ठीक है ना, AUSTRALIA के नीचे की दक्षिण, दक्षिण भाग की ओर निकलती है। तो ये यहाँ पर मेन जो टॉपिक है ये यहाँ से AUSTRALIA की सबसे लंबी अगर पर्वत श्रृंखला देखी जाए तो हमारे पास में आएगी। अब हम मैं इसके बारे में थोड़ा थोड़ा लिखना स्टार्ट करता हूँ कि सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है जो पहला हमने क्या पढ़ा था, great dividing range, great dividing range, great dividing range जो है वो सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है, AUSTRALIA की सबसे लंबी है, तो ल-, सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला लिख देता हूँ, लंबी पर्वत श्रृंखला, ठीक है। AUSTRALIA की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला अगर कहा जाए तो आप क्या कहेंगे, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज। पहला, पहला हमने टॉपिक डिस्कस किया। दूसरे में आते हैं ग्रेट डिवाइडिंग रेंज जो है वो AUSTRALIA की सबसे लंबी वलयित पर्वत श्रृंखला है। अब यहाँ पर हमने सबसे लंबी तो है ही, पर इसमें क्या है, वलयित पर्वत श्रृंखला है, ठीक है ना, वलित पर्वत श्रृंखला, ठीक है, पर्वत श्रृंखला, वलित पर्वत श्रृंखला है। अब इसमें अगर एक और चीज देखा तो ये जो है विश्व की चौथी सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है, तो यहाँ पर इसको भी लिख दीजिए, वर्ल्ड की जो है, वर्ल्ड की, वर्ल्ड की यहाँ पर फोर्थ, वर्ल्ड की फोर्थ, वर्ल्ड की फोर्थ लॉन्गेस्ट, ठीक है ना, पर्वत श्रृंखला, माउंटेन रेंज बोल सकते हैं, ठीक है ना, माउंटेन रेंज चौथी है। अब यहाँ पर तीन चीजें हमने यहाँ पर डिस्कस की इसके बारे में। और ग्रेट, अ, डिवाइडिंग रेंज जो है वो सबसे ऊँची चोटी अगर कहा जाए, इसकी सबसे ऊँची चोटी, सबसे ऊँची चोटी जो अभी मैंने आपको बताया था, सबसे ऊँची चोटी जो थी वो आपकी माउंटेन, माउंटेन कॉस यूरोको, कॉस यूरोको जो है उसकी सबसे लंबी माउंटेन हो गई, ठीक है ना, जो कि AUSTRALIA महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी, AUSTRALIA की सबसे ऊंची चोटी यही है, ठीक है ना। AUSTRALIA महाद्वीप की अगर यहाँ की है तो वो ऑब्वियसली उसकी भी रहेगी। सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला हो गई, वलयाकार हो गई, वर्ल्ड की फोर्थ पर्वत श्रृंखला, विश्व की चौथी सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है, ठीक है ना, लॉन्गेस्ट बोल दिया और सबसे लंबी चोटी बता दी। यहाँ पर हमने इसको बारे में पूरा डिस्कस कर लिया। अब इसमें कुछ इनकी नदियां हैं, नदियों की उत्पत्ति जो इसी के अंदर आएगा, इस पर्वत श्रृंखला से ही, इस पर्वत श्रृंखला से ही, इस पर्वत श्रृंखला से ही कई नदियां की उत्पत्ति होती है और उसके अंदर जो रिवर आ जाएगी, रिवर्स, ठीक है ना, नाम लिख देता हूँ, मुर्रे, मुर्रे नदी और डार्लिंग, डार्लिंग नदी, ठीक है, ये दो नदियां जो है यहाँ पर मुख्य हैं, खास खास हैं, वही चीज़ें हमने यहाँ पर लिखी है। तो ये पूर्वी पठारी क्षेत्र जो हमने यहाँ पर आपके साथ डिस्कस किया, ये सारी चीज़ें यहाँ पर हमने डिस्कस कर ली। अब हम आगे की तरफ अगर आएँ, अगर एक बार वापस रिवाइज करें तो सबसे पहले ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है, उसके साथ में new mountain, new blue, blue mount, blue mountain जो है वो यहाँ पर सबसे ऊंची एक और माउंटेन है, AUSTRALIA आल्प्स है, उसमें मोर्रे नदी आती है और डार, डार्लिंग नदी निकलती है, और उसके साथ में सबसे ऊंची जो चोटी हो गई वो कॉर, कॉर्को यूरोस्को, ठीक है ना, कॉस यूरोस्को जो है वो यहाँ पर सबसे ऊंची चोटी हो जाएगी, कॉस यूरोको, ये हमने यहाँ पर पढ़ा, विश्व की चौथी, इसके बारे में डिस्कस किया। अब आते हैं पश्चिमी पर्वतीय, पश्चिमी पठारी है, गलत लिख दिया मैंने यहाँ पर, पर्वतीय नहीं है, पठारी है, पठारी क्षेत्र, ठीक है, पश्चिमी पठारी क्षेत्र, पश्चिमी पठारी क्षेत्र में हम क्या-क्या चीज़ें पढ़ेंगे या क्या-क्या चीज़ें होगी तो उसके बारे में डिस्कस करें तो पश्चिमी पठारी क्षेत्र आ जाएगा उस तरफ का एरिया, उसके अंदर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर पश्चिमी पठारी क्षेत्र उसी के अंदर ही देख लेते हैं। पश्चिमी पठारी क्षेत्र में, अ, शुष्क जलवायु, यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या है कि पठारी क्षेत्र है, ठीक है ना, पठारी क्षेत्र है तो जलवायु जो होगी वो शुष्क होती है, शुष्क जलवायु की परिस्थितियाँ यहाँ पर उत्पन्न होती है और इसीलिए यहाँ पर क्या आ गया, मरुस्थल आ गया, पठार हो जाएगा, साथ में मरुस्थल आ जाएगा। मरुस्थल के साथ में देखें तो great Victoria, great Sandy, Sandy के मैदान होंगे, ऑब्वियसली यहाँ पर शुष्क जल, अ, जलवायु है तो मरुस्थल आएगा, ग्रेट सैंडी मरुस्थल रहेगा और इसके अंदर, अ, गैल्वन और, अ, स्पेंसन, अ, मरुस्थल भी आएगा और, अ, तामी मरुस्थल भी है। यहाँ पर अलग-अलग मरुस्थल है। मैं यहाँ पर कुछ मरुस्थल के बारे में यहाँ पर डिस्कस कर देता हूँ ताकि आपको यहाँ पर पता लगे कि कौन-कौन सी एरिया में कौन-कौन से मरुस्थल रहेंगे, ठीक है ना। AUSTRALIA परिस-, परिस्थितियाँ अगर रहेगी तो क्या रहेगी, शुष्क जलवायु, शुष्क जलवायु सबसे पहले, ठीक है ना। पश्चिमी पठारी, पठार आ गया, पश्चिमी पठारी, पठारी क्षेत्र में क्या आएगी, शुष्क जलवायु, शुष्क जलवायु, शुष्क जलवायु हो जाएगी। और शुष्क जलवायु के अंदर अगर हम देखने जाएंगे तो आपको क्या पता, क्या मिलेगा, मरुस्थल। तो इसीलिए यहाँ पर क्या पाए जाते हैं, मरुस्थल पाए जाते हैं।
ठीक है ना। शुष्क जलवायु की वजह से क्या है यहाँ पर, मरुस्थलीय भाग है, ठीक है ना, मरुस्थल, डेजर्ट। अब कौन कौन से डेजर्ट यहाँ पर पाए जाते हैं तो सब कुछ नाम लिख लेते हैं। Great Victoria, Great Victoria, Great Sandy, Great Sandy मरुस्थल, गिब्सन मरुस्थल, ठीक है ना, सिम्पसन मरुस्थल, तनामी मरुस्थल, शॉर्ट में ही लिख रहा हूँ, ठीक है ना, तम, तनामी मरुस्थल। और यहाँ पर आता है स्टुअर्ट मरुस्थल, ये यहाँ पर मरुस्थल है। अब देखिए पठारी भाग है तो यहाँ पर पठार भी पाए जाएंगे, तो यहाँ पर कौन कौन से पठार पाए जाएंगे तो उसके बारे में एक बार डिस्कस करते हैं। ये मैंने लिख ही दिया। अब इसके अंदर हम पठारी भागों को ले लेते हैं। दो पठार यहाँ पर पाए जाते हैं, एक तो किम्बरले का पठार और हॉर्मेनसन का पठार, ठीक है। यहाँ पर पठार के बारे में अगर डिस्कस करें तो पश्चिमी भाग जो है, पश्चिमी भाग में पठार पाए जाते हैं। पठार में दो पठार हैं, उन दोनों की विशेषताएं भी हैं कुछ, तो यहाँ पर लिख देते हैं किम्बरले, किम्बरले का पठार किसके लिए प्रसिद्ध है वो भी मैं यहाँ पर बता देता हूँ। दो ही पठार हैं, सब चीज़ें दो दो हैं AUSTRALIA में, ठीक है ना। दो प्रश-, दो ही सागर हैं, दो ही खाड़ी, खाड़ियाँ हैं, दो ही यहाँ पर टापू हैं, दो ही जल संधियाँ हैं, दो ही पठार हैं। प्रमुख प्रमुख जो हैं वो यहाँ पर हॉर्मेनसन ले पठार, ठीक है, हॉर्मेनसन ले पठार भी यहाँ पर स्थित है। और अब हम देखें तो किम्बरले पठार जो है वो हीरे, हीरे व कोयले के भंडार हैं। कोयला रहता है वहीं हीरा आता है, तो हीरा जहाँ है वहाँ कोयले के भंडार, हीरे और कोयले के भंडार है। तो खनिजों से यहाँ पर खनिज के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं, तो खनिज में भी बहुत सी चीज़ें यहाँ पर स्थित हैं। और यहाँ पर देखें तो, अ, हैमर्सन, हैमर, हैमर्ड्स जो है, हैमर्ड्स ले पठार जो है, इसके अंदर आपको यहाँ पर, अ, विश्व में गुलाबी यहाँ पर और में खान है, यहाँ पर एक, एक खान है और औरगले की खान है। औरगले की खान के अंदर यहाँ पर गुलाबी हीरा पाया जाता है। यहाँ की एक विशेषता है कि औरगले की खान है जहाँ पर कैसा हीरा पाया जाता है, गुलाबी हीरा, ठीक है ना। तो हॉर्मेंसले पठार जो है वहां पर ऑर्मगेन और गले जो है, ऑर्गले विश्व की एक खान है, खान है यहाँ पर विश्व में सबसे ज्यादा यहाँ पर अगर देखा जाए तो गुलाबी रंग का हीरा पाया जाता है, ठीक है ना, ये इसके लिए प्रसिद्ध है। और पश्चिमी पठार के क्षेत्र में कुछ खनन क्षेत्र हैं जहाँ पर सोने के भी भंडार यहाँ पर पाए जाते हैं, तो उनके बारे में अगर डिस्कस करें तो यहाँ पर दो जो हैं सोने के भंडार हैं, स्वर्ण, स्वर्ण भंडार, उनके नाम भी मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है ना। तो पहला जो है वो यहाँ पर है कॉल गुड़ली, कॉल गुड़ली एंड दूसरा जो है यहाँ पर कुलगार्ली, ये दोनों एक ही नाम है, तथा कुलगार्ली, कॉल गुड़ली और कुलगार्ली, काल गुड़ली और कुलगार्ली, ये दो हैं जो यहाँ पर खनन के क्षेत्र हैं। खनन के क्षेत्र है जहाँ पर क्या है, सोना पाया जाता है या प्राप्त होता है। That's the point of कि यहाँ पर हमने क्या क्या पढ़ा। हमने सबसे पहले रिवाइज कर लेते हैं पूर्व पठारी क्षेत्र। अब मैं इसके बाद में वापस रिवाइज नहीं करूँगा क्योंकि ये बहुत छोटा खत्म होने वाला है ऑलमोस्ट। तो पूर्व पठारी क्षेत्र हो गया, पहला हमने पढ़ ही लिया था। यहाँ पर ग्रेट डिवाइडिंग रेंज पाई जाती है, ब्लू माउंटेन पाया जाता है, AUSTRALIA और पस पर्वत श्रृंखला पाई जाती है। तीन चीज़ें पाई जाती है। AUSTRALIA और पस पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी आपको माउंट कॉर यूरेस्को जो है वो यहाँ पर यूरेस्को जो पाई जाती है, उसके अंदर देखें तो डार्विन नदी निकलती है ब्लू माउंटेन से और AUSTRALIA ऑर्पस से मुर्रे नदी निकलती है। ये दोनों नदियां आपस में मिलकर दक्षिणी भाग में यहाँ पर नीचे की ओर निकल जाती है, ठीक है ना, दक्षिणी भाग में निकल जाती है। दो नदियां हैं, तीनों चीजें लिखा दी। ग्रेट डिवाइडिंग रेंज जो है वो AUSTRALIA की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है, वलयित पर्वत श्रृंखला है और वर्ल्ड की चौथी सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है। चार चीजें हो गई। माउंटेन सबसे ऊंची चोटी बता दी, उसके बाद में दो नदियां बता दी। अब आते हैं हम इसके अंदर पश्चिमी पठारी क्षेत्र। पश्चिमी पठारी क्षेत्र में दो पठार पाए जाते हैं, किम्बरले का पठार और हेरमन हेमरस का पट, हेमर्सले का पठार पाया जाता है। और किम्बरले के पठार में हीरे हीरे और कोयला का भंडार है और हेमर्सले के पठार के अंदर गुलाबी रंग का हीरा जो है और गले और गले खान के अंदर से मिलता है, ठीक है ना। स्वर्ण के भंडार है कालगुर्ली और कुलगार्ली, काल गुरली और कुलगार्ली खनन के क्षेत्र हैं। तो और पश्चिमी पठार के अंदर यहाँ पर पठार पाए जाते हैं, शुष्क मरुस्थल है, शुष्क जलवायु होने के कारण पठार होंगे, डेजर्ट होगा। और यहाँ पर ग्रेट विक्टोरिया का पठार, ग्रेट सैंडी का पठार, गिब्स मरुस्थल, हिप्सेन मरुस्थल और तनामी मरुस्थल और स्टार्ट जो है स्टूट मरुस्थल यहाँ पर पाए जाते हैं। अब आते हैं मध्य के क्षेत्र में। हमने दोनों साइड का एरिया पकड़ लिया। अब आते हैं मिड के एरिया में। मिड का एरिया थोड़ा सा अलग है यहाँ पर, ठीक है ना। मिड का एरिया थोड़ा चेंजेबल भी है, अलग भी है। मध्य का क्षेत्र, मध्य के क्षेत्र में कुछ इस तरह की चीजें पाई जाती है कि पश्चिमी पठार और पूर्वी पठार, पश्चिमी पठार और पूर्वी पर्वतीय क्षेत्र के मध्य का भाग, दोनों के बीच का एरिया ये रह गया, दोनों के बीच का एरिया।
ठीक है, इधर हो गया, उधर हो गया। अब बीच में यहाँ, बीच में जो है यहाँ पर आपको ग्रेट, यहाँ पर AUSTRALIA में उत्तर पूर्वी मैदान जो है, उत्तर पूर्वी मैदान के अंदर उत्सुक कुएं, मतलब उत्सुक कुएं पाए जाते हैं, जिसे पाताल तोड़ कुएं कहा जाता है। जो एक लंबी श्रृंखला यहाँ पर पाई जाती है, जिसमें क्या होता है कि वर्षा का जल जो ऊपर से नीचे की ओर आता है, धरती में आता है, जैसे ही धरती पर गिरता है तो धरती के अंदर जाता है, अंदर जाकर उसका शेप इस तरह से है, ढलान के रूप में नीचे की तरफ रहता है। जिस तरह से ये समझिएगा, मैं आपको डायग्राम के थ्रू यहाँ पर समझाऊँ तो ये इस तरह का कुछ बना हुआ रहेगा। ये कुएं हैं। अब बारिश, बारिश आती है तो पानी ऊपर गिरेगा, बारिश ऊपर गिरेगा तो यहाँ पर इस तरह की व्यवस्था बनी हुई है कि ये पानी इस तरह से आएगा और अपने आप ऊपर की तरफ निकलने लग जाएगा, ठीक है ना। तो इन्हें उत्सूत्र कुएं, उत्सूत्र कुएं कहा गया है, उत्सूत्र कुएं, ठीक है ना, उत्सूत्र कुएं कहा गया है, जो जिन्हें पाताल तोड़ कुएं भी कहा गया है। इस तरह के कुएं पाए जाते हैं, पाताल तोड़ कुएं, पाताल तोड़ कुएं भी यहाँ पर पाए जाते हैं। एक लंबी श्रृंखला पाई जाती है जिसे great artesian, great, great artesian basin कहा गया है, ठीक है ना। ग्रेट आर्टिसन बेसिन के बारे में अगर आपसे पूछा जाए तो ये क्या होते हैं, पाताल तोड़ कुएं होते हैं जिनके अंदर बारिश के समय पानी ऊपर से निकलने लग जाता है। और ये कहाँ पाए जाते हैं, उत्तर के पूर्वी मैदानी भाग में पाए जाते हैं। उत्तर का पूर्वी मैदानी भाग जो है इस एज लाइक एज यहाँ पर इस तरह से, ठीक है ना, यहाँ उत्सुक कुएं या पाताल तोड़ कुएं पाए जाते हैं, ठीक है। अब देखिएगा अगर इस तरह से रहा तो एक यहाँ पर झील भी पाई जाती है, यहाँ पर एक झील पाई जाती है जिसे आयर, आयर झील कहा गया है। आयर झील कहाँ पाई जाती है, तो मध्य में इस तरफ पाई जाती है। यहाँ पर डाउन्स, डाउन्स भी पाया जाता है। जलोढ़ मृदा जो होती है, जलोढ़ मृदा के अंदर यहाँ पर अगर देखा जाए तो शीतोष्ण, शीतोष्ण जलवायु पाई जाएगी, जलोढ़ मृदा जहाँ रहेगी वहां पर अधिकतम आप देखेंगे कि उस एरिया के अंदर आपको ज़्यादा से ज़्यादा, उस एरिया के अंदर आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो क्षेत्र रहता है वो गेहूं उत्पादन के लिए रहा जाता है। तो कहाँ पाई जाएगी, तो यहाँ पाई जाती है, जस्ट इसके पास में ही एरिया है, तो जलोढ़ मृदा पाई जाएगी। जलोढ़, जलोढ़ मृदा, जलोढ़ मृदा जो रहेगी वो कहाँ, किसके लिए उसका वातावरण जो रहता है शीतोष्ण, शीतोष्ण वातावरण रहेगा। शीतोष्ण वातावरण के कारण क्या उगाया जाता है, गेहूं उगाया जाता है। तो ये यहाँ पर सबसे बड़ी बात हुई। अब इसके अंदर अगर हम देखें तो एक डाउनसन भी पाया जाता है। डाउन्स डाउन्स जो होते हैं वो शीत घास के मैदान होते हैं। घास के मैदान जो होते हैं उन्हें डाउन्स कहा गया है। शीतोष्ण घास के मैदान अगर इस एरिया के अंदर ही रहेंगे, जलोढ़ मृदा यहाँ पाई जा रही है तो इन मैदानों को जिनके अंदर ये खेती होती है उसे डाउन्स बोला जाता है। डाउन्स, शीतोष्ण घास के मैदान, घास के मैदान, घास के मैदान जो होते हैं शीतोष्ण घास के मैदान डाउन्स कहा गया है, ठीक है ना। डाउन्स के बारे में हमने पढ़ा। अब इसके बारे में थोड़ा बहुत हम पॉइंट बनाते हैं कि भाई हम क्या क्या पढ़ा। सबसे पहले आयर झील कहाँ स्थित है इसके बारे में देखते हैं। छोटी सी है तो पहले इसको ही देख लिया मैंने। आयर झील, आयर झील जो है वो AUSTRALIA की सबसे बड़ी झील है और खारे पानी की झील है। AUSTRALIA की सबसे बड़ी, AUSTRALIA की सबसे बड़ी झील, AUSTRALIA की सबसे बड़ी झील है तो किसकी है? खारे पानी की, खारे पानी की झील, ठीक है ना। AUSTRALIA की झील और खारे पानी की झील, खारे पानी की झील AUSTRALIA की झील सबसे बड़ी झील, ठीक है ना। इसके बाद में हमने क्या बताया, आयर ये जो है ये न्यूनतम बिंदु है, सबसे न्यूनतम बिंदु AUSTRALIA, आयर झील जो है वो AUSTRALIA का सबसे न्यूनतम बिंदु है। क्या है? AUSTRALIA का सबसे न्यूनतम बिंदु, ठीक है ना। दक्षिण में देखा जाए तो ये AUSTRALIA का सबसे न्यूनतम बिंदु है। डाउन्स, डाउन्स जो है यहाँ पर शीतोष्ण घास के मैदान जो है उसे डाउन्स कहा गया है। तो दूसरा पॉइंट डाल देते हैं डाउन्स, डाउन्स, डाउन्स जो है शीतोष्ण घास के मैदान, शीतोष्ण घास के मैदान। अब कहा है कि शीतोष्ण घास के मैदान, AUSTRALIA के शीतोष्ण घास के मैदानों को क्या कहा जाता है? तो डाउन्स बोला जाता है, ठीक है। डाउन्स हमने पढ़ा। उसके बाद में गेहूं के उत्पादन के लिए जलोढ़ मृदा पाई जाती है, और जलोढ़ मृदा कहाँ पाई जाती है? मध्य के भाग में पाई जाती है। तो जलोढ़ मृदा, जलोढ़ मृदा और किसके लिए जलोढ़ मृदा पाई जाती है? गेहूं उत्पादन के लिए, ठीक है ना। एरिया जो है वो आपको मध्यवर्ती मैदानी भाग है, ठीक है ना। डाउन्स हो गया, मध्यवर्ती मैदानी भाग हो गया। अब यहाँ पर देखा जाए तो ये कहाँ स्थित है? पश्-, दक्षिण पश्चिम दोनों के मध्य स्थित है। इसके बाद बताने की जरूरत है ही नहीं, लिखने का भी जरूरत नहीं है मुझे, इसीलिए मैंने नहीं लिखा। ग्रेट और great artesian basin, great artesian basin आपको पता है पाताल तोड़ कुएं हैं, जो हमने यहाँ पर आपको बता ही दिया था। तो पाताल तोड़ कुएँ हैं या उच्च सूत्र, उच्च सूत्र कुएँ, जिसे आप क्या कह सकते हैं, पाताल तोड़ कुएँ।
ठीक है, इसकी लंबी श्रृंखला है, इसे ग्रेट ऑर्टिसन बेसिन कहा गया है। ये यहाँ तक हमने इसके बारे में पढ़ा। AUSTRALIA में सबसे ऊंचा गुणवत्ता वाला ऊन की भेड़ भी पाई जाती है, जिसे एक यहाँ तक हमने पढ़ा। तो ये सारा आपको इसमें एक बार डायग्राम से बताया था, उसके बाद में मैंने इसको इस तरह से हमने पढ़ा। अगला देखते हैं, इसके अंदर AUSTRALIA के अंदर एक भेड़ पाई जाती है, मोरिनो भेड़, ठीक है ना, मोरिनो भेड़ पाई जाती है, जिसके ऊन की गुणवत्ता जो होती है वो बहुत ही उच्च कोटि की होती है, सबसे ऊंची, सबसे ऊंची, सबसे ऊंची गुणवत्ता की ऊन, ठीक है ना, सबसे ऊंची गुणवत्ता की ऊन वाली या अच्छी क्वालिटी वाली ऊन जो पाई जाती है वो यहीं पाई जाती है। और किस भेड़ के ऊपर पाई जाती है, तो वो आती है मेरिनो भेड़ जो है उसके ऊपर। मेरिनो भेड़ को पालने वाले जो लोग होते हैं, जो इनका पालन करते हैं, पालन जो करते हैं उनको बोला जाता है पालकों को। पालकों को हम क्या कहते हैं, जो इनको पालते हैं उनको हम बोलते हैं जैकॉल, जैकारू, जैकारू नाम की प्रजाति है जो इन्हें पालती है, जनजाति है, प्रजाति नहीं सॉरी, जनजाति है जो इसे पालती है। और पालने वाले स्थान जो होते हैं उसको स्टेशन बोलते हैं। ऑब्वियसली जहां इनको रखेंगे उनका स्टेशन, स्टेशन, ठीक है ना, स्टेशन, पालने का स्थान, ठीक है ना, पालने का स्थान जो है उसे स्टेशन कहते हैं। ये इसके बारे में पढ़ा। और यहाँ पर सर्वाधिक, अब जैसे देखिए, अब भेड़ की क्वालिटी अच्छी है तो लोग भेड़ों को भी यहाँ सबसे ज़्यादा पालेंगे, तो यहाँ पर क्या कह सकते हैं कि सर्वाधिक भेड़ें पाली जाती हैं, सर्वाधिक, सर्वाधिक भेड़ों की संख्या, विश्व में सर्वाधिक भेड़ों की संख्या। अगर पूछा जाए कि विश्व में सब सर्वाधिक भेड़ों की संख्या कहाँ है, तो वो यहाँ पर AUSTRALIA में, ठीक है ना। AUSTRALIA के मूल निवासी जो होते हैं उनको, जो मूल निवासी होते हैं उनको क्या कहा जाता है, कंगारू नहीं, कंगारू नहीं कहते हैं। मूल निवासियों को क्या कहते हैं, कंगारू तो यहाँ का क्या है, प्रतीक है, एक जानवर है और उनका प्रतीक बना हुआ है। तो एवो री, एवो रीजनल जो है उन्हें एवो रीजनल कहा जाता है, जो यहाँ पर मूल रूप से रहते हैं। और प्रतीक जो है, प्रतीक वो जो है वो है कंगारू। कंगारू क्या है, इनका प्रतीक है, ठीक है ना। राष्ट्रीय प्रतीक जो होता है वो है यहाँ पर नेशनल सिंबल, ठीक है ना, अपना जैसे राष्ट्रीय प्रतीक तीन शेर वाला अशोक स्तंभ जो बना हुआ है वो है। तो राष्ट्रपति के यहाँ पर हो गया इनका। और यहाँ पर एक चीज़ और पाई जाती है, वो बहुत ही अच्छी चीज़ है, उसके बारे में अगर डिस्कस करेंगे तो उसके बारे में डिस्कस करते हैं कि ये जो एरिया है जो आप देख रहे हैं उत्तर पूर्व के अंदर, ये जो एरिया है यहाँ पर कुछ छोटे-छोटे दाने दिख रहे हैं आपको, ठीक है ना। इसको जूम तो कर सकते हैं क्या, जूम कर सकते हैं इसको, ठीक है। ये जो दाने दिख रहे हैं ना आपको, ये दाने जो हैं ये AUSTRALIA के अंदर एक great barrier reef, great barrier reef बना हुआ है। जैसे क्या होता है कि प्रवाल भित्तियां जो होती है, प्रवाल भित्तियों से यहाँ पर इस तरह की संरचनाएं बन जाती है। प्रवाल भित्तियों से इस तरह की संरचना बनती है और इस तरह की संरचना जो होती है वो फिर क्या करती है कि आपको अमूमन, आपको अमूमन यहाँ पर बनी हुई है, ठीक है ना, इस रेंज में। अब इसका क्या संबंध है कि AUSTRALIA के उत्तर पूर्वी तट जो के समानांतर प्रवाल भित्तियों के द्वारा निर्मित एक लंबी श्रृंखला है जिसे ग्रेट बैरियर रीफ कहा जाता है। और ये जो है, ये देखा जाए तो ये क्या होता है कि कौर जो आपके सेवाल जो होती है, जो आपके यहाँ पर कवक जो होता है उससे प्रवाल भित्तियां बनती है। और प्रवाल भित्तियां इतनी मजबूत होती है कि आप अगर समुंदर की तरफ से अगर चक्रवात आए या फिर समुद्र की लहरें अगर उठे तो तूफान वगैरह आए तो वो उनको रोकने का कार्य करती हैं। ये इस तरह से बन चुकी हैं कि दूर से देखने पर एक टापू सा दिखाई देगा, ठीक है ना, ग्रीन ग्रीन हो जाएगा तो पूरा टापू टाइप दिखाई देने लग जाएगा। तो ये छोटे छोटे टापू की तरह बन चुके हैं। तो यहाँ पर अगर प्रवाह आता है जल का तो यहाँ पर ये रोकने का कार्य करती है। तो प्रवाल भित्तियां जो है इन्हें क्या कहा गया है, ग्रेट, अच्छा टॉपिक था इसलिए अच्छा नेम था, great barrier, great barrier reef, great barrier reef पाया जाता है, प्रवाल भित्तियां जिन्हें कहा जाता है, प्रवाल भित्तियां, प्रवाल भित्तियों की श्रृंखला, ठीक है, प्रवाल भित्तियों की श्रृंखला हो गई जो ग्रेट बैरियर रीफ कहलाती है। ये प्रवाल भित्तियां जो होती है वो जैव विविधता से संपन्न होती हैं, इसीलिए इसे समुद्र का बागीचा भी कहा जाता है। तो अब यहाँ पर आपको कहा जाए कि समुद्र का बागीचा जो है वो कहाँ है, समुद्र का बागीचा, समुद्र का बागीचा great barrier reef, great barrier reef प्रवाल भित्तियां, ठीक है ना। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। दो तीन नाम थे जो मैंने अमूमन महत्वपूर्ण है वो यहाँ पर अपने डिस्कस किए हैं। और इसके बाद में अगर इनके प्रमुख खनिज पर आए तो कुछ खनिजों के बारे में डिस्कस करते हैं कि इसमें दो हमने आपको पठार बताए थे, उसके अंदर हीरा और कोयला निकलता है। तो किम्बरले का पठार जो है उसके ऊपर कोयला और हीरा निकलता है, वो एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और दूसरा यहाँ पर सबसे ज़्यादा कहा जाए तो आ, सोना निकलता है। सोना दो जगह से निकलता है, काल कॉल काल मुरली और कुल कुल गाड़ली, काल मुरली और कुल गाड़ली, वो अपन ने उसमें पढ़ ही लिया था। और हिल्स एक माउंटेन रेंज है जहाँ पर सीसा, जस्ता, तांबा और चांदी, ये सारी चीज, ये सारी चीज़ें निकलती है। तो ब्रेक बेरसन ब्रेक ब्रैकन नाम से एक हिल्स है, वहाँ पर निकलती है ब्रैकन्स एंड ईसा, वो मैं अभी लिखता हूँ इसका नाम। और मैरी कैथलीन, मैरी कैथलीन क्षेत्र जो है वो जल राम राम जंगल क्षेत्र है, जिसे यूरेनियम का भंडार वहाँ पर सर्वाधिक पाया जाता है। तो यूरेनियम का भंडार के मामले में अगर देखें तो उत्पादन की भंडार के मामले में देखें तो AUSTRALIA सेकंड नंबर पर आता है और कजाकिस्तान जो है वो पहले नंबर पर आता है। उत्पादन में कनाडा है जो फर्स्ट नंबर पर आता है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हमने खनिज के बारे में भी पढ़ा। आई होप आपको लेक्चर बहुत अच्छा लगा होगा और आपने यहाँ पर काफ़ी कुछ सीखा होगा। Thank you so much for watching, have a great day. जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले द्वीप के साथ। Take care, bye bye.